आप देख रहे हैं सोगंध टीवी सोगंध वतन की आप देख रहे हैं सोगंध टीवी और मैं हूँ आपके साथ आशा शर्मा क्रिकेट की सफलता के बाद राजनितिक खेल में भी नवजोट सिंग सिद्दू एक मजे हुए खिलाडी के रूप में उपरे नवजोट सिंग सिद्दू अपने राजनितिक करियर में लंबे समय तक पैर जमाए उन्होंने कई बार लोकसवाद चुनाब जीते वो पंजाब सरकार में लंबे समय तक वे मंतरी भी रहे वही उनकी पत्नी नवजोत को और सिद्धू भी लबे समय तक राजनिती में सक्रिय रही नवजोत सिद्धू की पत्नी इन दिनों कैंसर जैसी गंभी समस्या का सामना कर रही है नवजोत और सिद्धू ने अपने ट्वीटर आकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की जिसमें उन्होंने लिखा कि कैंसर जैसी बिमारी से आपको घवराने की जरूरत नहीं है बलकि आपको इसके साथ जीने की जरूरत है जीवन अनमूल है, हर इंसान को अपने जीवन को बहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए जीवन को अच्छे से जीना चाहिए नवजोत कोर सिद्दू को उनकी लेफ्ट ब्रेस्ट में स्टेज 2 कारसीनोमा कैंसर हो गया था हाल ही के दिनों में उनकी सरजरी हुई है इस दौरान नवजोत सिंग सिद्दू भी उनके साथ है अस्पताल में नवजोत सिंग सिद्दू अपनी पत्नी को खुद खाना खिलाते हुए नजर आए जिसकी भावुक पोस्ट उन्होंने अपने शोशल मेडिया प्लैटफॉम पर शेयर की सिद्दू ने अपनी पोस्ट पर लिखा कि या उनका दूसरा स्टेज चल रहा है उनकी सरजरी सफल सफलतम हुई है घाव धीरे धीरे भर रहे हैं और नवजोत रिकवर कर रही है लेकिन दिल के में मौजूद बिमारी के घावों को भरने में अभी तक वक्त लगेगा नवजोत सिंग सिद्दू अपनी पत्नी वो बेटी के साथ अनेकों धार्मिक स्थलों पर जाकर अच्छे स्वास्थे की कामना कर रहे है पेशे से डॉक्टर रही नवजोत कोर अमरित इस्ट विदानसवा सीट से बर्ष 2012 से 2017 तक भाजपा की विधायक रही बेपंजाब की तक काली अकाली भाजपा गटपंदर सरकार में चीफ पारलिमेंटरी सेक्टरी भी रही उसके बाद नवजोत कोर अपने पती नवजोत सिंग सिद्धू के साथ कॉंगरेस में शामिल हो गए 2017 के चुनाब में अमरित सर ईष्ट विधानसवा सीट से नवजोत कोर की जगा उनके पती नवजोत सिंग सिद्धू कॉंगरेस के टिकट पर चुनाब लड़े और जीतकर कैप्टन अमरिंदर सिंग की अगुआई वाली पंजाब सरकार में मंत्री बने 2022 में हुए पंजाब विधानसवा चुनाब से पहले नवजोद कोर ने राजमिती छोड़ कर अपने पुराने प्रोफेशन मेडिकल नाइम में लोट जाने की बात के ही थी नवजोद सिंग सिद्दू की बात की जाए तो 2017 में कॉंग्रेस पार्टी के सरकार के दौरान उनकी पत्नी पंजाब में कैविनिट मंत्री भी थी लेकिन सिएम पद के लिए नवजोद सिंग सिद्दू और पंजाब के सिएम कैप्टन अमरिंदर सिंग के बीच सियासी तनातनी होने से कैप्टन और मिंदर सिंग को मुख्यमंत्री पद से स्थीफा देना पड़ा लिहाज़ा पार्टी ने चरंजी सिंग चर्णी को दिसंबर 2022 में मुख्यमंत्री बिनाया कॉंग्रेस पार्टी ने नवजोद सिंग सिद्दू के अध्यक्षता उनमें 2022 विदानसवा चुनाव लड़ा जिसमें सत्तारूर कॉंग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा पार्टी के हार के बाद नवजोद सिंग सिद्दू ने पंजाब कॉंग्रेस अध्यक्षत से इस्तिफा दे दिया उमीद करते हैं कि आपको यह स्टोरी पसंद आई होगी प्लीज इस वीडियो को शेर करें और हमारे चैनल सोगंध टीवी को सबस्काइब जुरूर करें आप देख रहे हैं सोगंध टीवी सोगंध वतन की